Hello everyone, welcome back to True Repair. So guys, आज हम रिपेयर करने वाले हैं poco का एफ वन, जो कि बहुत ही बढ़िया एक मोबाइल है। तो यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो इसका जो स्क्रीन है, डिस्प्ले है, वो खराब हो चुका है, टूट चुका है। तो आज हम इसको रिप्लेस करने वाले हैं। किस तरह से प्रॉपरली करना है पूरा वीडियो के एंड तक देखिएगा। तो यहाँ पे गाइस हमने ले लिया है क्राउन का, जो कि सिक्स पॉइंट ज़ीरो नया वाला वर्जन डिस्प्ले, जो कि बहुत ही बढ़िया क्वालिटी का है। साथों साथ दोस्तों इसका प्राइस जो है बहुत ही कम है, तो आपको एकदम अफोर्डेबल प्राइस में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे कॉम्बो को फिट कर लेते हैं। उसके लिए दोस्तों सबसे पहले तो हम मोबाइल को ओपन कर लेंगे और उसके लिए दोस्तों सबसे पहले तो यहाँ पे जो सिम ट्रे है उसको हम निकाल लेंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो बैक पैनल है उसको हम स्टील ओपनर की मदद से खोल लेंगे। बट उसके पहले दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा, जो यहाँ पे दोस्तों इस मोबाइल में फिंगरप्रिंट सेंसर जो है इसका जो पत्ता होता है बैक साइड के साथ जुड़ा होता है, बहुत ही लंबा होता है। तो जब बैक साइड आप खोलोगे तो इसको आराम से प्यार से निकालेगा, नहीं तो ये पत्ता कट सकता है, टूट सकता है। तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। तो मैं कुछ इस तरह से आपको इसको ओपन करना है। तो यहाँ पे दोस्तों इसको ओपन करने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो आप देख रहे हो फिंगरप्रिंट सेंसर, तो इसको निकालने के लिए दोस्तों सबसे पहले तो ऊपर का जो ब्लैक पोर्शन है मदरबोर्ड के ऊपर का, तो उसको हम सारे स्क्रू को निकाल लेंगे और इसको ओपन कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों हम फिंगरप्रिंट सेंसर को अलग कर लेंगे और उसके बाद बाकी का प्रोसेस आपको दिखाएंगे। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे सारा स्क्रू जो है निकल चुका है। तो अभी हम क्या करेंगे, जो ब्लैक पोर्शन है उसको हम निकाल लेंगे और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस तरह से हम जो फिंगरप्रिंट सेंसर को अलग कर लेंगे। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम, मैं आपको दिखा दूँ, यहाँ पे जो डिस्प्ले का कनेक्शन है बैटरी के नीचे से जाता है। तो उसके लिए दोस्तों सबसे पहले तो हमको बैटरी को निकालना पड़ेगा, ठीक है। और यहाँ पे मेन पत्ता को भी हम हटा देंगे और उसके बाद बैटरी को आराम से निकाल लेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों ये जो बैटरी मोबाइल है पहले भी इसको खोल के डिस्प्ले बदला गया है, तो यहाँ पे बैटरी बहुत ही बढ़िया तरीके से निकल जाएगा, कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। नहीं तो दोस्तों मेरे चैनल में और भी वीडियो है किस तरह के एम आई के जो बैटरी है उसको निकालना है उसको प्रॉपर वे से, वो मैं दिखाया हूँ चैनल पे, तो जाके आप देख सकते हो। तो उसके बाद दोस्तों यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो डिस्प्ले का पत्ता है उसको निकाल लेंगे और जो कॉम्बो है फोल्डर है उसको भी हम आराम से निकाल लेंगे यहाँ पे। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे जो कॉम्बो है वो निकल चुका है, आप देख सकते हो कुछ इस तरह से आपको इसको निकाल लेना है। और यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो ये जो कॉम्बो है कॉपी है, तो चलिए करते हैं इसको साइड में। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो फ्रेम है इसको हम अच्छी तरह से क्लीन कर लेंगे ताकि इसमें जो पुराना वाला ग्लू या जो कांच का टुकड़ा है वो रह ना जाए। तो इसको आप अच्छे से क्लीन कर लेना, उसके बाद ही कॉम्बो को फिट करेंगे।
तो चलिए दोस्तों यहाँ पे जो फ्रेम है पूरी तरीके से क्लीन हो चुका है, आप देख सकते हो। तो अभी हम क्या करेंगे, जो नया वाला कॉम्बो जो हम लगाने वाले हैं तो उसको एक बार पहले चेक कर लेंगे कि वो सही से काम कर रहा है या नहीं। तो आप भी ज़रूर लगाने से पहले एक बार चेक ज़रूर कीजिएगा, नहीं तो बाद में आपको नुकसान हो सकता है। तो चलिए दोस्तों इसको फटाफट से एक बार चेक कर लेते हैं, उसके बाद इसमें पेस्टिंग करेंगे। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे मोबाइल जो है ओपन हो चुका है, आप देख सकते हो कितना बढ़िया तरीके से काम कर रहा है। टच जो है बहुत ही स्मूथ है। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे डिस्प्ले का ब्राइटनेस, कलर वगैरह बहुत ही पंची है। तो ओवरऑल दोस्तों ये जो डिस्प्ले है एक लो प्राइस में बहुत ही बढ़िया क्वालिटी आपको प्रोवाइड करता है, तो ज़रूर आप इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए इसको चेक हो चुका है, तो अभी हम इसको ओपन कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो पेसिंग है, ग्लू वगैरह हम लगाएंगे। तो हमेशा दोस्तों जब भी आप ग्लू लगाइए तो अच्छा वाला लगाइए, ताकि बाद में जो ये ग्लू है खुल के ना आ जाए, या तो आपका डिस्प्ले भी ख़राब करता है जब आप लो बजट वाला जो ग्लू है लगाते हैं, तो इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे दोस्तों हम यूज़ करते हैं रिलाइफ का ग्लू, जो कि बहुत ही बढ़िया है। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे टी सेवन थाउजेंड जो है वो भी बहुत ही बढ़िया है। कुछ कुछ लोग क्या करते हैं, फेविक्विक या डंड्राइट वगैरह लगा देते हैं, तो उससे दोस्तों जो डिस्प्ले है ओवरऑल इसका ख़राब होने की चांसेस बढ़ जाता है। तो यहाँ पे दोस्तों रिलाइफ या जो यहाँ पे T seven T seven thousand वो बहुत ही बढ़िया ग्लू है, वो आप चाहे तो यहाँ पे ट्राई कर सकते हो। इस तरह से दोस्तों हम ग्लू लगा देंगे। उसके बाद उसको इसको थोड़ी देर के लिए सोखने के लिए रख देंगे। ग्लू लगाने के तुरंत बाद हम इसको फिट नहीं करेंगे। और इस टाइम पे हम क्या करेंगे दोस्तों, हमारा जो नया वाला कॉम्बो है इसके इसमें जितने भी स्टिकर वगैरह है सारे को हम निकाल लेंगे। और उसके बाद दोस्तों इसको थोड़ा सा हम प्रोटेक्शन दे देंगे। तो कुछ कुछ इस तरह से दोस्तों जो टेप है उसको आपको अप्लाई करना है, जो डिस्प्ले का पत्ता है उसमें आपको अप्लाई करना है। ये है डबल टेप, तो इसकी मदद से हम इसको डिस्प्ले के साथ चिपकाएंगे, ठीक है। और ये जो टेप है दोस्तों यहाँ पे आप देख रहे हो, इसकी मदद से दोस्तों हम यहाँ पे जहाँ पे डिस्प्ले और कनेक्टर का जो जर है वहाँ पे हम इस तरह के एक टेप लगा देंगे। तो इससे क्या होगा दोस्तों, ये शॉर्ट नहीं होगा, ठीक है। तो कभी कभी कॉपी जो कॉम्बो है कभी कभी शॉर्ट होता है इसका आईसी, तो ये नहीं होगा, ये दिक्कत नहीं आएगी। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक और चीज़ करना है, वही वाला टेप आप यहाँ पे पत्ते के एकदम नीचे लगा दीजिए कुछ इस तरह से। तो इससे क्या होगा दोस्तों, जो यहाँ पे हमने ग्लू अप्लाई किया हुआ है उस ग्लू की वजह से यहाँ पे जो डिस्प्ले है ख़राब नहीं होगा, इसका पत्ता ख़राब नहीं होगा। और अगर बाई चांस कभी आपका थोड़ा बहुत पानी घुस जाता है तो इसकी वजह से दोस्तों डिस्प्ले का जो पत्ता है बच जाएगा, ठीक है। तो ये आप लगाइएगा तो आपको ज़रूर बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा, तो आप इसको लगा सकते हो। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक और हम जो डबल टेप है वो लगा देंगे। तो इसको लगाने का मतलब यही है दोस्तों, ये डबल टेप लगाने पर जो हमने प्लास्टिक वाला जो टेप लगाया हुआ है तो उससे क्या होता है, कभी भी ग्लू छोड़ देता है तो पीछे से लाइटिंग दिखाई देता है। तो ये जो डबल टेप है ब्लैक कलर का, इसको लगाने से क्या होगा, वो छूटेगा नहीं और ब्लैक जो लाइटिंग है वो भी नहीं दिखाई देगा, ठीक है। तो ये आप ज़रूर अप्लाई कर सकते हो।
ठीक है। तो कुछ इस तरह से दोस्तों आपको इसको लगा देना है। और उसके बाद दोस्तों आप देखिएगा जो कॉम्बो का लास्टिंग है बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है, ठीक है, और जल्दी ख़राब भी नहीं होता है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे कॉम्बो जो है कंप्लीट हो चुका है। तो अभी हम क्या करेंगे, इसको फिट कर देंगे। तो उसके लिए दोस्तों सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो डिस्प्ले का पत्ता है उसको इन कर देंगे और उसके बाद दोस्तों ऊपर की ओर से स्लाइड करते हुए डिस्प्ले को कॉम्बो को बिठा देंगे, ठीक है। तो एकदम जोर से प्रेस करने की ज़रूरत नहीं है, हल्के हाथों से इसको प्रेस करके इसको आराम से आप लगा सकते हो, ठीक है। तो उसके बाद दोस्तों हम क्या करेंगे, यहाँ पे डिस्प्ले का पत्ता को लगा देंगे और जितने भी बैटरी वगैरह हमने खोले हुए थे सारे को अपनी जगह पे आराम से फिट कर देंगे। और एंड में दोस्तों एक चीज़ बहुत ही बढ़िया चीज़ है, वो आप मैं आके आपको दिखाऊंगा, वो आपको करना ही है। उससे दोस्तों और भी बढ़िया आपका जो कॉम्बो है फिनिशिंग आएगा, ठीक है। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ यार लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों यहाँ पे कॉम्बो जो है कंप्लीट फिट हो चुका है। तो अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो गर्डर्स आते हैं रबर वगैरह, तो उसकी मदद से दोस्तों यहाँ पे हम जो फोल्डर है उसको बांध लेंगे। तो यहाँ पे दो या तीन लैप आप लगाइए, ज़्यादा टाइट मत कीजिएगा, उससे क्या होता है जो डिस्प्ले है कॉम्बो है वो ख़राब होने के चांसेस रहता है। तो कुछ इस तरह से दोस्तों आप इसको बारी बारी से एक एक करके तीन या चार रबर जो है लगा दीजिए और इसको करीब करीब आप एक घंटे से लेकर दो घंटे तक रख सकते हो। तो उससे बहुत ही बढ़िया जो डिस्प्ले का जो कॉम्बो का जो फिनिशिंग है वो आ जाएगा, ठीक है। तो ज़्यादा टाइट नहीं करना है, कुछ इस तरह से आपको इसको लगा देना है। सो गाइस कुछ इस तरह से आप जो कॉम्बो है बहुत ही बढ़िया तरीके से लगा सकते हो। इसके कॉम्बो की जो लास्टिंग है वो भी बहुत दिन तक लास्टिंग करेगा। तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आएगा। पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, वंदे मातरम।